स्वागत है दोस्तों आपका हमारे आज आज के इस प्रोग्राम में। दोस्तों, पिछले प्रोग्राम में हमने आपसे बातचीत की कि थायराइड क्या है, थायराइड के कारण क्या हैं। उसके बाद दोस्तों हमने अपने प्रोग्राम में बताया आपको कि थायराइड के लक्षण क्या हैं और थायराइड अगर है आपको तो थायराइड केस अगर होती है तो आपको क्या नहीं खाना चाहिए। आज के प्रोग्राम में विशेष रूप से दोस्तों हम ये बताएँगे कि थायराइड अगर आपको हो चुके हैं, डॉक्टरी सलाह के बाद आपको ये जान चुके हैं कि थायराइड है, तो ऐसे कौन से घरेलू उपाय हैं जिसके आप प्रयोग करके अपने थायराइड को आप अपने से कम कर सकते हैं, दूर कर सकते हैं, बिल्कुल से हटा सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि जो कुछ भी डॉक्टर की सलाह से आपको दवा दी जा रही है उस दवा को बिल्कुल से भी नहीं छोड़ना है, इन विधियों को अपना कर रखना है और अगर इन विधियों से अगर आपको अगर फ़ायदा होता है तो डॉक्टर खुद ब खुद आपकी दवा कम कर देंगे। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको योग एक्सरसाइज प्रॉपर ध्यान देना पड़ेगा। इसके लिए आप किसी अच्छे योग आचार्य या फिजियोथेरेपिस्ट से संपर्क करें और आपके उम्र के अनुसार जो कुछ भी आपके लिए आवश्यक एक्सरसाइज हो, योग हो, वो आपको बताएँ तो आप उसका अवश्य पालन करें। विशेष रूप से सूर्य नमस्कार, सर्वांग आसन भी इसके लिए अत्यंत लाभकारी हैं। दोस्तों अपने आहार में कागजी बादाम, अखरोट इत्यादि का आप निश्चित रूप से प्रतिदिन अवश्य सेवन करें, चूँकि इनमें पाए जाने वाले एक सेलेनियम पदार्थ आपको थायराइड की समस्या को कम करने में, जड़ से ख़त्म करने में बहुत ही सहायक है। अतः दोस्तों कागजी बादाम, अखरोट का आप नियमित रूप से अवश्य सेवन करें। दोस्तों अपने खाद्य पदार्थों में आप मिनरल, विटामिन युक्त आहार, विशेष रूप से विटामिन ए जैसे प्याज, लहसुन, मशरूम, नारियल तेल, टमाटर, हरी मिर्च, मशरूम, पनीर इत्यादि आयरन युक्त पदार्थ, कॉपर युक्त पदार्थ इत्यादि भोजन आप करें तो दोस्तों ये आपके थायराइड की समस्या में बहुत ही सहायक होगा। लेकिन दोस्तों अगर आप पनीर का सेवन करते हैं तो सोया पनीर का आपको बिल्कुल से भी सेवन नहीं करना है, यहाँ सावधान होने की ज़रूरत है। दोस्तों अपने आहार में आप अल्टरनेट करके प्रतिदिन नहीं, एक गिलास लौकी के के रस के साथ आप तुलसी के पत्ते के कुछ मात्रा मिलाकर उसका जूस अगर एक गिलास पीते हैं तो दोस्तों ये आपके लिए बहुत ही लाभकारी है। दोस्तों अगर आप मांसाहारी हैं तो मछली का तेल, ओमेगा थ्री फैटी एसिड भी आपके थायराइड की समस्या को कम करने में बहुत ही लाभदायक है। तो अगर दोस्तों अगर सेब का सिरका अगर आप पीते हैं, मुलेठी मुलेठी का भी अगर सेवन करते हैं तो दोस्तों ये भी आपके लिए बहुत ही रामबाण उपाय है आपको थायराइड की समस्या को कम करने के लिए। अदरक की चाय दोस्तों अगर आप पीते हैं तो अदरक की चाय में विशेष रूप से जिंक, पोटेशियम की मात्रा मौजूद होती है। या अदरक के आप बॉयल पानी में, में पानी में बॉयल करके भी उसके साथ शहद के एक दो चम्मच अपने स्वाद के अनुसार मिलाकर भी उससे पिए तो दोस्तों ये भी बहुत ही लाभकारी है। लेकिन अदरक के प्रयोग के समय विशेष रूप से बवासीर जिनको है, पाइल्स है, वो अत्यधिक सावधान हो जाए, इनके प्रयोग के समय उन्हें सावधानी बरतनी होगी, डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। दोस्तों जिसे थायराइड की समस्या है उसे प्रतिदिन कम से कम तीन से चार लीटर पानी का अवश्य सेवन करना चाहिए। और अगर हमारी सलाह के अनुसार तीस वर्ष की उम्र के आसपास से ही लोगों को अपनी डॉक्टरी सलाह प्रॉपर ढंग से करवानी चाहिए। दोस्तों, मैं पुनः कर कह दे रहा हूँ कि इन उपायों के साथ आप डॉक्टरी सलाह और डॉक्टरी दवा को बिल्कुल से भी नहीं छोड़ें, आप डॉक्टरी सलाह भी ले सकते हैं, तभी दोस्तों इसके आपके प्रॉपर सही फ़ायदे मिलेंगे। दोस्तों इसके साथ हम तीन अन्य उपाय, ऐसे उपायों के बारे में चर्चा करना चाहते हैं जिसको अगर आप प्रयोग करते हैं तो लंबे समय में नहीं, बहुत कम समय में आपको इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं थायराइड को कम करने में। दोस्तों, अगर आप गोमूत्र का सेवन कर सकते हैं, गोमूत्र के अर्क का सेवन कर सकते हैं, प्रतिदिन सेवन कर सकते हैं, और लेकिन इसे खाली पेट सेवन करें। लेकिन दोस्तों यहाँ पर गोमूत्र का अर्क की गंध हो सकता है आपको अच्छी ना लगे, लेकिन दोस्तों स्वस्थ रहना है तो आपको इसका सेवन करना ही पड़ेगा। प्रतिदिन खाली पेट अगर आप तीन से चार चम्मच प्रयोग करते हैं तो दोस्तों इसके बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट्स हैं, बहुत जल्दी रिजल्ट्स हैं। इसे मैं प्रभावी रूप से बहुत जोर देकर कह रहा हूँ। अगर आप तीन से चार चम्मच सेवन नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों शुरुआत में एक से दो चम्मच ही करें, लेकिन इसे अवश्य रूप से करें। दूसरा उपाय दोस्तों कि धनिया का पाउडर एक चम्मच लेकर एक गिलास पानी में खौलाकर उसे ठंडा कर पिएं। दोस्तों इसके भी बहुत प्रभावकारी उपाय हैं, लेकिन धनिया का पाउडर शुद्ध रूप से हो, बाजारू नहीं हो। दोस्तों अजवाइन, दालचीनी, मेथी पाउडर को भी आप गर्म पानी में उबाल कर पीते हैं तो दोस्तों इसके बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट्स हैं। अतः दोस्तों गोमूत्र, धनिया पाउडर, अजवाइन, दालचीनी, मेथी पाउडर को जो मैंने अभी नुस्खा बताया है तो दोस्तों इसे आप अवश्य प्रयोग करें और हमारे इन उपायों को आप अल्टरनेट डे प्रयोग कर सकते हैं, प्रतिदिन ना कर सकें, लेकिन गोमूत्र के अर्क को आपको प्रतिदिन सेवन करना है। कागजी बादाम एवं अखरोट का आपका सेवन प्रतिदिन करना है। योग, एक्सरसाइज, डॉक्टरी सलाह, फिजियो के अनुसार आपको प्रतिदिन करना है, जो आपकी उम्र के अनुसार सही हो। चलिए दोस्तों अभी के लिए इतना ही। हमारा आज का प्रोग्राम कैसा लगा दोस्तों? आज का प्रोग्राम मैंने विशेष रूप से केवल अगर किसी को थायराइड की समस्या है तो ऐसा क्या करें, क्या भोजन करें, क्या आहार लें, क्या योग करें, क्या एक्सरसाइज करें कि जिससे डॉक्टरी दवा के साथ साथ अन्य विधि से भी आपकी ये थायराइड की समस्या कम हो और आप अत्यधिक जल्दी से स्वस्थ हो सकें। चलो दोस्तों दोस्तों आज के लिए इतना ही। आज का हमारा प्रोग्राम कैसा लगा इस संबंध में अपना रिएक्शन अवश्य दें। हमारे प्रोग्राम को दोस्तों अगर अच्छा लगा हो तो इसके रिएक्शन अवश्य दें, लाइक करें और हमारे इस चैनल को बेल आइकन को अवश्य दबाएं ताकि आपके प्रोग्राम से संबंधित जो नेक्स्ट अपडेट्स थे उसकी जानकारी दोस्तों आपको स्वतः मिलती रहे और आप स्वास्थ्य लाभ लेते रहें। चलिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आपका।